नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा रीजनिंग के टॉप फाइव क्वेश्चंस दोस्तों, जो सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों आप कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे तो आपके पेपर में ये सब प्रश्न हमेशा देखने को मिलेंगे। जो दोस्तों रीजनिंग में हमेशा प्रश्न पूछे जाते हैं, रिपीट करते हैं, उन प्रश्नों को दोस्तों इस वीडियो में शामिल किया हूँ। और दोस्तों इन सभी प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए इस वीडियो में आपको बहुत ही आसान ट्रिक बताऊंगा, जिसकी सहायता से दोस्तों आप इन सभी प्रश्नों को बिना पेन उठाए सॉल्व करेंगे मात्र कुछ ही सेकंड में। तो आइए दोस्तों देखते हैं रीजनिंग के टॉप फाइव क्वेश्चन। देखिएगा दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस प्रकार के हमेशा प्रश्न पूछे जाते हैं। देखिए क्वेश्चन है पहला, ध्यान से देखिएगा। कह रहा है निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से विषम अक्षर या अक्षरों को चुनिए। ठीक है, प्रश्न क्या कह रहा है समझिएगा। कह रहा है निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से विषम अक्षर या अक्षरों को चुनिए। ये जो ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन, चौथा ऑप्शन, इनमें से दोस्तों एक ऑप्शन अलग है और तीन एक जैसे हैं। जो अलग है उसी को पहचान करना है। ठीक है, तो कैसे दोस्तों पहचान करेंगे? इस टाइप के प्रश्न आए तो सभी ऑप्शन में जो दिए रहते हैं दोस्तों अक्षर ना, हम क्या करेंगे, अक्षरों को ध्यान से देखेंगे कि क्या कह रहा है। ठीक है, तो ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे भी यू टी एस है, आर क्यू पी ओ है, यहाँ पे एन एम के जे और यहाँ पे देखेंगे आई एच जी एफ। तो दोस्तों इसको ऐसे देखें तो ये उल्टा लग रहा है। ठीक है, तो इसे हम देखिए पढ़ने का जो तरीका है वो क्या है दोस्तों, यहाँ से लास्ट से पढ़ेंगे। कहने का मतलब है ऑप्शन नंबर ए देखिएगा, यस है, यस के बाद इधर आएंगे पहले तो टी, टी के बाद यू, यू के बाद क्या है भी, ठीक है, यानी एस टी यू भी है। और दूसरे वाले में क्या है, ओ है, उसके बाद पी है, उसके बाद क्यू है, उसके बाद आर है। ठीक है, ठीक है, ऐसे पढ़ेंगे, लास्ट से पढ़िए, अगर जो उल्टा दिया रहे तो उसे हम अब सीधा करके पढ़ेंगे। ठीक है, और इस ऑप्शन नंबर सी में देखेंगे जे के बाद दोस्तों के है, के के बाद क्या होता है दोस्तों, एल होता है, एल नहीं है, क्या है, एम है, एम के बाद एन है। ठीक है, क्या है दोस्तों, एम है, एम के बाद एन है। इसमें किसका गैप है दोस्तों, एल का, जे के एल होता है, एल नहीं है, एम है, एन है। ऑप्शन नंबर डी देखिएगा दोस्तों, एफ, एफ के बाद जी, जी के बाद एच, एच के बाद आई। तो इसमें दोस्तों कौन सा अलग है, ऑप्शन नंबर सी अलग हो जाएगा। क्यों अलग हो जाएगा, क्योंकि इसमें एक अक्षर का गैप है, जबकि और जो ऑप्शन दिया गया है ए बी डी, ये जो ऑप्शन है दोस्तों इसमें गैप नहीं है, तो यही क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी अलग हो जाएगा और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप का प्रश्न आपके पेपर में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन मिसिंग नंबर से है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये प्रश्न बहुत बार पूछा जा चुका है और इस प्रकार के हमेशा पूछे जाते हैं। तो कैसे सॉल्व किया जाएगा, प्रश्न पढ़िएगा। प्रश्न कह रहा है नीचे दी गई प्रश्न में लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। लुप्त संख्या मतलब मिसिंग नंबर कहाँ पे है, देखिए प्रश्नवाचक चिन्ह यहाँ पे आपको दिख रहा है ना, यहीं पे आपको बताना है कि कौन सी संख्या होगी। तो इसके लिए दोस्तों क्या करेंगे, इसके लिए दो तरीका होता है सॉल्व करने का, सोचने का, कि यहाँ पे जाकर जो बीच में पूछ ले संख्या क्या होगी। तो इसके लिए तो या तो दोस्तों हम देखेंगे यहाँ पे पहले वाले लाइन में 24 कैसे आया, यानी कि 18 32 को मिला के 24 आएगा, ये सोचने का तरीका है। या आप 12 और 16 को मिला के 14 आएगा, अगर जो 12 16 को मिला के 14 आ रहा है, 18 32 को मिला के 24 आ रहा है, तो उसी प्रकार से 3 और 4 को मिला के हम लाएंगे, और 72 और 128 को मिला के 112 आना चाहिए, ठीक है। तो अगर जो दोस्तों 18 32 को करें तो 24 नहीं आने वाला है, 12 और दोस्तों 16 को हम कुछ भी करें तो 14 नहीं आने वाला है, ठीक है। तब क्या करेंगे दोस्तों, तब देखिएगा दूसरा सोचने का जो तरीका है, यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह है तो हम देखेंगे यहाँ पे 3 कैसे आया और यहाँ पे 4 कैसे आया, यानी कि 18 12 और 72 को क्या करें कि यहाँ पे 3 आ जाए। तो देखिएगा क्या करना है, देखिएगा अगर जो दोस्तों हम 12 से इसमें 72 में भाग कर दे, बहत्तर, बारह से 72 में भाग कर दे, यानी 72 को 12 से भाग करें तो कितने बार में जाएगा दोस्तों, 6 बार में, बारह छः बहत्तर होता है, और इसी 6 से दोस्तों 18 को भाग कर दे, ठीक है, 18 को दोस्तों 6 से भाग कर दे तो क्या हो जाएगा, 6 3 18, यानी कि 3 बार में चला जाएगा, और 3 यहाँ पे क्या है दोस्तों दिया हुआ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वाला देखते हैं, क्या ऐसे ये सॉल्व हो रहा है कि नहीं। 16 से दोस्तों क्या करेंगे, 128 को भाग करेंगे, यानी कि 128 में दोस्तों 16 से भाग करेंगे तो क्या होगा दोस्तों, सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस, क्या होता है दोस्तों, सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस होता है, और इस 8 से दोस्तों 32 में भाग कर देंगे तो क्या हो जाएगा, आठ चौको बत्तीस, और 4 यहाँ पे देखिए दिया हुआ है, ठीक है। पहले दोस्तों प्रश्नों को सॉल्व करने से पहले क्या किया करिए, आप वीडियो को पॉज कर दिया करिए, अपने आप से सॉल्व करने की कोशिश किया करिए, ठीक है। इससे क्या होगा दोस्तों, आपको सॉल्व करने की प्रैक्टिस ज्यादा होगी और आप भी प्रश्नों को जल्दी से सॉल्व कर लेंगे, जल्दी से सोच लेंगे कैसे सॉल्व किया जाता है, ठीक है। तो अगला अगला क्वेश्चन देखिएगा, ये अगला क्वेश्चन है इसी में का क्या है दोस्तों, आप क्या करेंगे, 112 को क्या करेंगे, 14 से हम भाग करेंगे, ठीक है। 112 में दोस्तों 14 से जब भाग करेंगे तो क्या होगा, चौदह अट्ठे एक सौ बारह, यानी कि 8 बार में जाएगा, और इस 8 से दोस्तों क्या करेंगे, 24 में भाग करेंगे, यानी 24 को 8 से भाग करेंगे तो क्या होगा, आठ तिरिका चौबीस, तो यहाँ पे भरे जाने वाला संख्या क्या होगा, 3 होगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया है। तो आपका ऑप्शन नंबर बी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी अच्छे से समझ गए होंगे, और इस टाइप के भी प्रश्न आपके पेपर में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। दोस्तों ये सब प्रश्न आपको अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को अब भी लाइक कर दीजिए और शेयर भी जरूर कीजिएगा। देखिएगा दोस्तों तीसरा क्वेश्चन है, तीसरा क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्या किया करिए, पहले वीडियो को पॉज करके अपने आप से सॉल्व करने की कोशिश किया करिए, फिर बाद में दोस्तों मैं आपको बताता हूं, तब आप देखा करिए, ठीक है। देखिएगा तीसरा क्वेश्चन कह रहे हैं, नीचे दी गई प्रश्न का सही वेन आरेख बताए। वेन डायग्राम बनाना है, किसका, डॉक्टर, आदमी, अभिनेता, ये तीन दिए गए हैं दोस्तों। इन्हीं तीनों को क्या करना है दोस्तों, वेन डायग्राम। कहने का मतलब है दोस्तों जो शब्द दिए गए रहते हैं, जैसे इसमें डॉक्टर दिया है, आदमी दिया, अभिनेता, इन्हीं शब्दों पे क्या किया जाता है, विचार करना होता है। वेन डायग्राम प्रश्न कैसे सॉल्व किया जाता है, जो शब्द दिए रहते हैं उन्हीं शब्दों पे विचार करना होता है कि ये एक दूसरे से कैसे संबंधित है। बस ये चीज़ आप पता लगा लेंगे कि एक दूसरे से कैसे संबंधित है, तो आप प्रश्नों को दोस्तों अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। तो इसमें देखा जाता है दोस्तों, देखिए डॉक्टर है, आदमी है, अभिनेता। अब सोचेंगे डॉक्टर कौन होता है, आदमी कौन होता है, अभिनेता कौन होता है। तो दोस्तों आदमी, आदमी जो दिया है ना, आदमी ये बीच वाला, ये आदमी दोस्तों कॉमन हो जाएगा। और आदमी में ही कुछ आदमी क्या होते हैं दोस्तों, डॉक्टर होते हैं। तो इसका ऐसे बनेगा, कुछ आदमी डॉक्टर होते हैं और कुछ आदमी अभिनेता होते हैं। ये नहीं कहेंगे कि सभी आदमी क्या है, डॉक्टर होते हैं या सभी आदमी अभिनेता होते हैं, नहीं, आदमी में ही दोस्तों क्या होते हैं, कुछ आदमी डॉक्टर होते हैं, कुछ आदमी अभिनेता होते हैं। अब इस टाइप से देखिए वेन डायग्राम कहाँ बना है, तो देखेंगे ऑप्शन नंबर सी में बना है। तो आपका ऑप्शन नंबर सी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी अच्छे से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी प्रश्न आपके पेपर में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और अगला क्वेश्चन देखने से पहले दोस्तों जो नए स्टूडेंट है उनके लिए बता दूं दोस्तों, ये Pancham Publisher की E-Book है, आपका आगामी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। चाहे आप रेलवे की एग्जाम देंगे, SSC की एग्जाम देंगे, यूपी ट्रिपल एस की एग्जाम देंगे या अगर आप दोस्तों कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे। दोस्तों इस E-Book में उन प्रश्नों को शामिल किया गया है जो प्रश्न आपके बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, जो प्रश्न हमेशा परीक्षाओं में रिपीट होते हैं। दोस्तों इस E-Book में आपको 10 प्रैक्टिस सेट प्लस 10 वन लाइनर सेट मिल जाएगा। वन लाइनर सेट कहने का मतलब है एक लाइन में क्वेश्चन, दूसरे लाइन में आंसर। इससे क्या होगा दोस्तों, आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन को प्रिपेयर कर लेंगे। दोस्तों आपके एग्जाम में एक से दो दिन का भी टाइम रहेगा तो इस E-Book को लेकर आप जरूर पढ़ लीजिएगा, आपके एग्जाम में काफी हेल्प मिलेगा। दोस्तों इसमें साइंस, जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट प्रश्नों को दिया गया है जो बार बार आपके परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों Pancham Publisher ने इसकी कीमत एक सौ पचास रुपए रखी थी, लेकिन मेरे कहने पर दोस्तों ये E-Book आपको मात्र पच्चीस रुपए मिल जाएगी। इस E-Book को दोस्तों आप ले कहाँ सकते हैं, तो इसका लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, उस लिंक के थ्रू इस E-Book को आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों ये E-Book है, पीडीएफ नोट्स की तरह है, आपके मोबाइल में ही डाउनलोड हो जाएगी, आप मोबाइल से ही पढ़ सकेंगे। ये मार्केट में ऑफलाइन आपको नहीं मिलेगी। अगर जो दोस्तों आपको डाउनलोडिंग या पेमेंट से किसी प्रकार की समस्या होती है दोस्तों Pancham Publisher का कस्टमर केयर नंबर दिया गया है, इस नंबर पर आप कॉल करके बात कर सकते हैं, आप, आपकी पूरी सहायता की जाएगी। दोस्तों इस E-Book को मैं खुद देखा हूं, इसमें जो प्रश्न दिए गए हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट दिए गए हैं जो बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसलिए दोस्तों एग्जाम से पहले पहले इस E-Book को एक बार लेके आप जरूर पढ़ लीजिएगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिएगा दोस्तों चौथा क्वेश्चन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसे दोस्तों आप बिना पेन उठाए सॉल्व कर सकते हैं कुछ ही सेकंड में। देखिएगा प्रश्न पढ़िएगा ध्यान से। प्रश्न कह रहे हैं दीवार पर लगी एक घड़ी पाँच बजकर पैंतालीस मिनट का समय दर्शाती है, समतल दर्पण में इसके प्रतिबिंब में क्या समय नजर आएगा। कहने का मतलब है दोस्तों एक दीवार पे घड़ी लगी है और उसमें पाँच बज के पैंतालीस मिनट का समय दर्शा रहा है, ठीक है। कह रहा है कि अगर जो उसे हम दोस्तों समतल दर्पण यानी दर्पण जो आप चेहरा देखते हैं जिस शीशे में, अगर उसमें देखा जाए तो प्रतिबिंब में क्या समय नजर आएगा। तो दोस्तों इस टाइप के जो प्रश्न पूछे जाते हैं तो उसे यह आप नहीं करेंगे कि ये घड़ी बनाएंगे फिर उसमें दोस्तों पाँच बज के पैंतालीस मिनट बनाएंगे और उसके बाद देखेंगे इधर मिरर लगाएंगे क्या होगा, इस टाइप से नहीं सोचा जाता है, ठीक है।
इसको सॉल्व करने का जो आसान तरीका होता है दोस्तों, हम क्या करेंगे, बारह बजे में से पाँच बज के पैंतालीस मिनट घटा लेंगे, वो क्या आ जाएगा दोस्तों, दर्पण में बजने वाला समय दिखाने लगेगा, ठीक है। कहने का मतलब है बारह बजे में से कैसे ग्यारह बज के साठ मिनट अपने तरफ से लिखेंगे, ग्यारह बज के साठ मिनट का मतलब क्या हुआ, बारह, इसलिए ग्यारह बज के साठ मिनट लिखे ताकि घटाने में आसानी हो। और इसमें से क्या घटाना है दोस्तों, पाँच बज के पैंतालीस मिनट घटा लेना है, पाँच बज के पैंतालीस मिनट, ठीक है। ये घटा लेंगे तो इसका वास्तविक यानी दर्पण प्रतिबिंब आ जाएगा, ठीक है। दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा, यानी दर्पण में देखने पे समय क्या होगा, ठीक है। साठ में से पैंतालीस जाएगा दोस्तों क्या हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, और ग्यारह में से दोस्तों पांच जाएगा तो क्या हो जाएगा, छह। तो दर्पण में क्या दिखेगा दोस्तों, अगर जो वास्तविक समय पांच पैंतालीस है तो दर्पण में क्या दिखेगा, छह पंद्रह दिखेगा। छह पंद्रह किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर डी में है, तो आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी अच्छे से समझ गए होंगे। और दोस्तों एक और आसान तरीका है कि आप क्या कर सकते हैं, अगर जो इतना घटाना नहीं चाहते हैं तो आप ये भी कर सकते हैं दोस्तों, पाँच बज के जो ये आपका पैंतालीस मिनट दिया है ना, पाँच बज के पैंतालीस मिनट, हम पाँच बज के पैंतालीस मिनट में कितना समय ऐड कर दे कि बारह बज जाएगा। तो इसमें दोस्तों क्या करेंगे, पंद्रह मिनट इसमें ऐड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, एक घंटा, यानी छः बज जाएगा और छः हो जाएगा, यानी छः पंद्रह, छः पंद्रह ये ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, कहने का मतलब वही है बारह बज जाएगा, तो छः पंद्रह इसका सही आंसर हो जाएगा। आप चाहें तो ऐसे भी ऐड करके सोच सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, पांचवा क्वेश्चन। पांचवा क्वेश्चन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों आपको बता दूं, इन सब प्रश्नों को पीडीएफ चाहिए तो दोस्तों आप टेलीग्राम को भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जहां पर दोस्तों मैं समय समय पर पीडीएफ भी प्रोवाइड कराता रहता हूं और सारी वीडियो की लिंक भी आपको मिल जाएगी। देखिए दोस्तों, पांचवा प्रश्न सॉल्व करने से पहले क्या करना है, आपको वीडियो को पॉज करना है, अपने आप से सॉल्व करने की कोशिश करना है। अपने आप से जब सॉल्व कर लेंगे, देख लेंगे कितना टाइम लगता है, कैसे सॉल्व होता है, उसके बाद से यह देखेंगे जब मैं सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए पांचवा प्रश्न पहले कैसे सॉल्व किया जाता है, देखिए देखिएगा प्रश्न कह रहा है प्रतीकों के उपयुक्त सेट का चयन करें। और ये दोस्तों प्रश्न जो है ना, ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्यों मोस्ट इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये सभी परीक्षाओं में पूछा जाता है और इसमें दोस्तों ज्यादातर स्टूडेंट छोड़ देते हैं इस प्रश्न को। क्यों छोड़ते हैं? क्योंकि देखते हैं सभी ऑप्शन को चेक करना होता है, सभी ऑप्शन को चेक करेंगे तब उसके बाद आंसर देंगे, लेकिन ऐसा होता नहीं है। देखिए मैं आपको बता रहा हूं, आप डायरेक्ट उसी ऑप्शन को चेक करेंगे जो इसका सही आंसर है। कैसे चेक किया जाता है मैं आपको बता रहा हूं, देखिएगा आप कैसे सॉल्व किया जाता है। और मैं उम्मीद करता हूं आज के बाद इस प्रश्न को आप पेपर में कभी नहीं छोड़ेंगे। अगर आपके पेपर में रहेगा तो पहले आप इसी को सॉल्व करेंगे। देखिए कह रहा है प्रतीकों के उपयुक्त सेट का चयन करें, यानी कि इसमें से दोस्तों चार ऑप-, चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन, चौथा ऑप्शन। इन ऑप्शन में से कौन सा यहाँ प्रतीकों का सेट रख दे कि बराबर बयासी आ जाए, ठीक है, ये चीज कह रहा है। तो इसके लिए दोस्तों देखिएगा सभी ऑप्शन को हम नहीं रखेंगे। पहले क्या रखा जाता है, जो सिंबल है ना, ये भाग वाला सिंबल है ना पहले ऑप्शन में, तो देखेंगे भाग वाला सिंबल कहाँ है, यहाँ पे, तो यहाँ पे लास्ट में रखेंगे। अब देखेंगे दोस्तों ये सात में पांच से भाग चला जाएगा कि नहीं, नहीं जाएगा। आगे क्या है दोस्तों, इसके माइनस का है। अगर जो दोस्तों यहाँ मल्टीप्लाई गुणा का होता और ये पांच का दोस्तों मल्टीप्लाई होता, यानी कि गुणनखंड होता, पांच का मल्टीपल संख्या होता, तब ये क्या होता, तब तो इसमें भाग जाता, लेकिन यहाँ माइनस है, ये मल्टीपल नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, पहला ऑप्शन यहीं पे गलत हो जाएगा। बस क्या करना है, भाग वाला देखना है, क्या सात में दोस्तों पांच से भाग पूरा पूरा जाएगा, नहीं जाएगा, पहला ऑप्शन गलत। दूसरा ऑप्शन में दोस्तों भाग वाला कहाँ है, बीच में है। बीच में कहने का मतलब है यहाँ पे है चार भागे सात, क्या दोस्तों चार में सात से भाग जाएगा, नहीं जाएगा, आगे प्लस है, अगर जो मल्टीपल होता ये गुणे होता और क्या होता, चौवालीस सात का मल्टीपल होता तब तो जाता, ठीक है, लेकिन प्लस है और नहीं जाएगा, क्योंकि चार में दोस्तों सात से पूरा पूरा भाग नहीं जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। बस भाग वाला आपको सिंबल देखना है, बस इतना सोचेंगे तुरंत आपको आंसर दिखने लगेगा, पूरा चेक करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब लास्ट ऑप्शन नंबर सी में क्या है दोस्तों, भाग वाला सिंबल यहाँ पे है, तो अभी ऑप्शन नंबर आप पहले में भी देखे दोस्तों, पहले में भी भाग वाला यहाँ था तो नहीं हुआ, इसमें भी भाग वाला दोस्तों यहाँ पे है और यहाँ पे माइनस है, ठीक है, तो ये भी क्या हो जाएगा दोस्तों, नहीं, यानी कि सात में दोस्तों पांच से भाग नहीं जाएगा, यानी पूरा पूरा विभाजित सात पांच से नहीं होगा, तो ऑप्शन नंबर सी भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। बचा कौन सा, ऑप्शन नंबर डी बचा, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। आप बिना इसे दोस्तों सॉल्व किए भी आंसर टिक कर सकते हैं। क्यों टिक कर सकते हैं, क्योंकि जब चार ऑप्शन दिए रहते हैं, तीन ऑप्शन गलत हो जाता है तो चौथा ऑप्शन अपने आप ही सही होता है। क्या होता है, अपने आप ही सही होता है, उसे मिलाने की भी जरूरत नहीं है। इसमें क्या होता है, आपका पेपर में टाइम बचेगा। और अब मैं यहाँ पे आपको सॉल्व करके भी दिखा दे रहा हूँ कैसे होगा। देखिए दोस्तों, इसमें भाग वाला सिंबल कहाँ है, पहले है, ठीक है, तो यहाँ पे भाग वाला सिंबल पहले है, तो चौवालीस में दोस्तों चार से भाग जाएगा, हाँ चला जाएगा, ग्यारह चौक चौवालीस होता है, चार से ग्यारह बार में चला जाएगा। उसके बाद क्या है दोस्तों, देखिए उसके बाद दोस्तों यहाँ पे है गुणे का, क्या है, गुणे का है, फिर क्या है दोस्तों प्लस है। देखिएगा यहाँ पे लास्ट वाला ऑप्शन जो ऑप्शन नंबर डी है, पहले भागे है, गुणे है, प्लस है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ग्यारह चौक क्या होगा दोस्तों चौवालीस, यानी चार से ग्यारह बार में, और ग्यारह गुणे सात करेंगे तो क्या होगा, ग्यारह सत्ते सतहत्तर हो जाएगा, प्लस पाँच जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों बयासी हो जाएगा, और बयासी बराबर बयासी यहाँ पे देखिए दोस्तों दिया हुआ है, यानी कि बराबर बयासी, और इधर सॉल्व करने पे क्या आ रहा है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी रखने पे बयासी आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। एक बार और समझाता हूँ, देखिएगा क्या है, भाग गुणे प्लस, तो यहाँ पे रख लेंगे भाग और यहाँ पे रख लेंगे गुणे, यहाँ पे प्लस, तो यहाँ से करेंगे तो क्या हो जाएगा, ग्यारह, ग्यारह गुणे सात प्लस पाँच बचा, क्या बचा दोस्तों, ग्यारह गुणे सात प्लस पाँच, तो ग्यारह सत्ते क्या हो जाएगा दोस्तों सतहत्तर, सतहत्तर प्लस पाँच हुआ, सतहत्तर पाँच जोड़ेंगे तो क्या होगा बयासी, और बराबर बयासी दिया हुआ है, ठीक है, तो बयासी बराबर बयासी आ गया, तो यही ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। तो दोस्तों इस टाइप के प्रश्न आए तो आप ऐसे सॉल्व कीजिएगा। दोस्तों इसमें और भी क्वेश्चन है, उसको मैं नेक्स्ट पार्ट में करा दूंगा। अगर दोस्तों आप मैथ बेसिक से जीरो लेवल से और Chapter Wise दोस्तों पढ़ना चाहते हैं तो दोस्तों आपके लिए एक चैनल बना हूं जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। दोस्तों आप इस चैनल पर जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, जहां दोस्तों मैं मैथ बेसिक से पढ़ा रहा हूं, जीरो लेवल से पढ़ा रहा हूं और Chapter Wise पढ़ा रहा हूं। कुछ दिनों में दोस्तों मैथ की जब वहां सारी चैप्टर समाप्त हो जाएंगे दोस्तों आप भी मैथ के प्रश्नों को सेकंडों में सॉल्व करने लगेंगे, वो भी बिना पेन उठाए। तो मैथ में आपको थोड़ी सी भी प्रॉब्लम होती है दोस्तों उस चैनल पर जरूर जाए, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। और ये सब दोस्तों आपको प्रश्न अच्छे लगे हैं, समझ में आए हैं, तो इस वीडियो को दोस्तों लाइक जरूर कीजिएगा। लाइक वाला सिंबल दोस्तों नीचे इस टाइप से बना होगा, यहाँ पे प्रेस कर दीजिएगा।
और शेयर वाला सिंबल दोस्तों इस टाइप से बना होगा, यहाँ पे प्रेस करके फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम जितने भी दोस्तों आपके पास स्टडी ग्रुप हो उस ग्रुप में शेयर जरूर कीजिएगा। जो दोस्त इस चैनल पर नए हैं, जिनको दोस्तों हमारे वीडियोज की डेली नोटिफिकेशन नहीं मिलती, नीचे दोस्तों रेड कलर का इस टाइप से सब्सक्राइब लिखा हुआ दोस्तों यहाँ पे क्लिक करके चैनल के साथ जुड़ जाइए और बगल में दोस्तों बेल आइकन का सिंबल बनेगा। दोस्तों ये नोटिफिकेशन बेल आइकन होता है, इसे प्रेस करके ऑन कर लेंगे तो ये ऐसे दिखने लगेगा। जब ये दोस्तों ऐसे दिखेगा तो आपको डेली सारे वीडियोज की नोटिफिकेशन यानी आप तक मैसेज जाएगा। तो दोस्तों आप सब्सक्राइब और बेल आइकन पर प्रेस जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।